बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको shawarma recipe बता रहे हैं। दो तीन टेबल स्पून धनिया लीजिएगा साबित और एक टेबल स्पून सौंफ ले रहे हैं और ये जायफल जावित्री है और एक जायफल का छोटा पीस है और एक बदियान है, ब्लैक पेपर है एक टेबल स्पून और एक बड़ी इलायची है गरम मसाले वाली, दालचीनी के दो पीस छोटे और ये चार लौंग डाल रहे हैं और दो हरी इलायची है। ये ये है बिरयानी का पत्ता, तेज़ पत्ता, एक टेबल स्पून ज़ीरा है, एक टेबल स्पून से थोड़ा सा कम पुलाव ज़ीरी है। ये हम बना रहे हैं टिक्का मसाला, बिहारी मसाला भी बन जाता है, टिक्का मसाला भी, बहुत मसाले बन जाते हैं, नाम देने की बात है बस। ये बन गए हमारे मसाले और हम डालेंगे एक बाउल में और हम डाल रहे हैं नमक एक टेबल स्पून, लहसुन अदरक दो टेबल स्पून लहसुन के, एक टेबल स्पून अदरक का है, हमने फ्रेश पीसा है अभी। हम डाल रहे हैं वाइट पेपर, ये थोड़ी ज़्यादा लग रही है, हम कम करते हैं थोड़ी सी। ये इसकी खुशबू बहुत तेज़ होती है, ज़्यादा भी हो जाए ना बुरे बुरी लगती है। तो एक टीस्पून से थोड़ी सी कम हमने वाइट पेपर डाली है और हम डाल रहे हैं टीस्पून से, ठीक है। तो आप एक टेबल स्पून रेड मिर्च डालिएगा, लाल मिर्च एक टेबल स्पून, हल्दी डालेंगे हम हाफ़ टी स्पून और हम डाल रहे हैं विनेगर तीन टेबल स्पून। हम डालेंगे सोया सॉस चार टेबल स्पून। चलो आपको नाप के भी दिखा देते हैं चार टेबल स्पून है क्या नहीं। ये देखिए हमारा अंदाज़ा, चार टेबल स्पून सोया सॉस। बस काम कर रहे होते हैं ना, पका रहे होते हैं तो बस अंदाज़े हो जाते हैं। आप गिन लीजिए, चार टेबल स्पून सोया सॉस बन रहा है हमारा। और हम चिल्ली सॉस डालेंगे, चार टेबल स्पून ही चिल्ली सॉस होगा। और देखिए हमने चिकन लिया है दो किलो, ब्रेस्ट पीस थे ये बड़े बड़े, तो उसमें से हमने क्यूब्स की शक्ल में बनाए हैं निकाल कर, तो सवा किलो चिकन निकला है दो किलो में से। ये हमने सिर्फ सवा किलो चिकन है। ये देखो चिल्ली सॉस हो गया है चार टेबल स्पून। और हमने धो के वॉश करके झाड़ के रख लिया है चिकन को। झाड़ने की ये वजह है जल्दी से हमारा कुक हो जाएगा। इसमें पानी हुआ ना तो बहुत टाइम टाइम लग जाएगा और इतना टाइम है नहीं, तो हम कम टाइम में बनाएंगे। चिकन को झाड़ के रखा है हमने। हम डाल रहे हैं दही, तीन से चार टेबल स्पून दही डाल सकते हैं। मिक्स बहुत अच्छा करिएगा। मिक्स करने के बाद मैंने आपको देखो दिखाया है, चिकन डाल रही हूँ, फास्ट करके दिखा रही हूँ, आप देख सके समझ सके। पहले मसालों को अच्छी तरह फेंटना है, मिक्स करना है, जैसे भी आप कर लीजिए। फिर चिकन को भी अच्छी तरह बस ये हम रखेंगे ढककर। हम ले रहे हैं सवा किलो मैदा। हम सवा किलो मैदे से बना रहे हैं ये shawarma की PitaBread. हम इससे नहीं बना रहे, हम डाल रहे हैं चीनी, पाँच छः टेबल स्पून चीनी डालिएगा। मेहमान आए तो अचानक तो कहने लगे हमें shawarma खाना है आपके हाथ का। अब मेरे पास तो इस था ही नहीं, तो ऐसे भी हम बना लेते जब नहीं होता तो। हम ये डाल रहे हैं तीन टेबल स्पून बेकिंग पाउडर। बहुत अच्छे, बहुत मुलायम, बहुत सॉफ्ट जो shawarma की ब्रेड होती है ना shawarma की, बिल्कुल वही बनेगी। हम पिज़्ज़ा भी अक्सर ऐसे ही बना लेते हैं, उसका थोड़ा तरीका अंदाज़ अलग होगा। तो इसी बस इसी तरीके से बनाते हैं, बस का डो के ऊपर बस डो भी ऐसी ही होती है। हम डाल रहे हैं मीठा सोडा एक टेबल स्पून। हम तो बस निकाल के अंदाज़े से आपको नाप के दिखा देते हैं। एक टेबल स्पून मीठा सोडा कितना होना चाहिए, फुल भर के नहीं होना चाहिए, इस तरह का मीठा सोडा बस एक टेबल स्पून। और नमक एक टेबल स्पून। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्सिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, बस सारा मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से। बहुत वक्त लगा था मिक्स करने में, फिर आपको दिखा रहे हैं। मिक्स अच्छी तरह करने के बाद हम डाल रहे हैं ऑयल। हम पाँच टेबल स्पून ऑयल के डाले हैं हमने, ये आपको दो नज़र आ रहे हैं, लेकिन पाँच टेबल स्पून ऑयल जाएगा और पाँच टेबल स्पून ही दही जाएगा। पाँच से छः टेबल स्पून दही डालिएगा। दही ठंडा फ्रिज का नहीं होना चाहिए, फ्रिज का है तो आप बाहर रख लीजिए थोड़ी देर पहले ही। बस हम इसे भी बहुत अच्छी तरह मिक्स करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। बहुत लंबी वीडियो जाती है, हम आपको सारा दिखाते हैं, तो हम आपको बता रहे हैं मिक्स बहुत अच्छा होना चाहिए। पहले मीठा सोडा डाल के अच्छी तरह मिक्स किया था, फिर ये, ये दही और ऑयल डाल के अच्छी तरह मिक्स करने के बाद और ये आटा गूंद रहे हैं, थोड़ा थोड़ा गूंद करें, पानी गुनगुना पानी डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा, और आटा बहुत सॉफ्ट सा हम गूंदेंगे और हम आपको फास्ट करके दिखा रहे हैं। देखिए ये इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूंदिएगा आटा। दस मिनट लगे थे आटा गूंदने में। मिक्स के अलग टाइम है, वो उसका उसका अलग टाइम लगा था। सब टाइम मिलाकर ना हमें अठारह सत्रह मिनट लगे थे मिक्स करने में और आटा गूंदने में। इतना टाइम लगेगा, आटा बहुत अच्छी तरह गूंदना चाहिए। देखिए हम गूंद रहे हैं, अब ये ऑयल लगा लगा के गूंद रहे हैं, हम पानी नहीं लगाएंगे, बस हाथों में ऑयल के ज़रिए से ही सारा गूंदेंगे। ये देखें हम बहुत सॉफ्ट सा आटा गूंद के रखेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा। जब आटा हमारा परफेक्ट हमारा डो बन के तैयार होगा, हम ढक के रख देंगे। दूसरी तैयारी कर लेते हैं जब तक हम मायोनीज़ बनाते हैं। दो अंडे हमने पे, हम दो अंडों का मायोनीज़ बना रहे हैं, आधा किलो बनेगा दो अंडों का तकरीबन अंडा और डेढ़ दो अंडे और हमने डेढ़ पाव ऑयल, एक कप बना ऑयल ये फ्रिज में रख दिया था। बस तेज़ ठंडा हो जाए। तेज़ ठंडा होने की वजह ये है करने की मायोनीज़ बहुत ठीक बनेगा, बहुत अच्छा बनेगा, पतला हो जाएगा आपने ठंडा नहीं किया तो। एक टीस्पून हम डाल रहे हैं नमक, एक टीस्पून डाल रहे हैं लहसुन पिसा हुआ, एक टीस्पून है ब्लैक पेपर, दो टेबल स्पून है चीनी। आप लहसुन चार पाँच जो है लहसुन के डालिएगा। चालीस सेकंड इसे आप चलाइएगा मुसलसल। और देखिए हमने ऑयल सिरका डाला था एक टीस्पून, ठीक है, हम डालना भूल गए थे। ऑयल देखें, इस ऐसे पॉकेट में ऑयल डालिएगा और है ना ठंडा होना चाहिए। थोड़ा सा हमने काटा है फास्ट, ये बहुत फास्ट दिखा रहे हैं, बहुत देर लगी थी ये मायोनीज़ बनने में, बहुत थोड़ा थोड़ा करके ऑयल जाएगा। इसमें डालने की वजह यही है, थोड़ा थोड़ा ऑयल जाता रहेगा खुद ही, ठीक है। और ये हम बना रहे हैं, देखिए बहुत ठीक हो गया, हमने चम्मच की मदद से हेल्प करके हमने बनाया है, हमारा मायोनीज़ बन के तैयार है। इसका वेट तकरीबन आधा किलो बन के तैयार हुआ था, बहुत अच्छा, बहुत मज़ेदार मायोनीज़ बन गया है ये हमारा। अब हम बना रहे हैं एक सॉस, मायोनीज़ हमारा तैयार है, आधा किलो मायोनीज़ चाहिए, एक सॉस बना रहे हैं मायोनीज़, आधा किलो मायोनीज़। अब सॉस की रेसिपी सुने, आधा किलो मायोनीज़ जो हमने जग में डाल दिया है और हमने डाला है एक टेबल स्पून नींबू का जूस और एक टेबल स्पून से थोड़ा कम हम विनीगर डाल रहे हैं। एक टेबल स्पून विनीगर डाला है, पूरा भर के डालिएगा, हाँ हमने दो जगह डाला तो एक टेबल स्पून भर के विनीगर डालिएगा। हम तिल पीसे हुए डाल रहे हैं, तीन टेबल स्पून तिल है पीसे हुए। पीसे हुए की वजह ये है हम हमारा मायोनीज़ बहुत ठीक हो गया है, अब ये मशीन में बारीक नहीं होगी जो हम चीज़ें डाल रहे हैं। ब्लैक पेपर है, हाफ टी एक टीस्पून ब्लैक पेपर है। हम मायोनीज़ सॉस बना रहे हैं और ये नमक डाल रहे हैं हाफ टी स्पून और लहसुन पाँच छः लहसुन है, इसको हमने पीस लिया है। एक टेबल स्पून, एक टीस्पून लहसुन बन रहा था। और ये हम डाल रहे हैं अजवाइन बारीक पाउडर की तरह दो चुटकी, ऑर्गिनो जाता है इस जगह पे, ऑर्गिनो नहीं है तो हम लेंगे अजवाइन से काम ऑर्गिनो वाला। आपके पास ऑर्गिनो मौजूद ना हो तो आप दो चुटकी पीसी हुई अजवाइन डालिएगा, ऑर्गिनो वाली खुशबू आ जाएगी इसमें। और हम डालेंगे एक टीस्पून ऑयल। मायोनीज़ में वैसे ही पहले इतना ऑयल है तो बस एक टीस्पून बहुत रहेगा ऑयल। और हम इसे पीसेंगे, देखिए इतना ठीक हो गया हमारा, नहीं पीस रहा तो हम चम्मच की हेल्प कर, चम्मच की हेल्प से हम हिलाएंगे, ये जूसर हमारा चल सके तो बहुत नहीं चल रहा, जाम हो रहा है बहुत। ये ठीक इतना बना है हमारा माशाल्लाह ये मायोनीज़। तो अब ये हमारा कंट्रोल नहीं हो रहा तो हम मदद कर रहे हैं चम्मच से जूसर की। ये हम देखिए white sauce हमारी बन के तैयार है। पहले आपको मायोनीज़ सिखाया बनाना, मायोनीज़ बन चुका है। white sauce के लिए चाहिए हमें मायोनीज़ आधा किलो, ठीक है। आधा किलो मायोनीज़ लेने के बाद फिर हमने white sauce बनाया है, दोबारा स्पाइसी डालकर। ये देखिए कितना प्यारा, कितना अच्छा मायोनीज़ बन के मायोनीज़ बन गया और white sauce भी बन के तैयार है। ये हमारी बॉल छोटी हो रही है तो हम किसी और बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे इसे। अब हम बना रहे हैं रेड सॉस। तो हमने ये देखें सवा किलो आटे के आप शवरमे बना रहे हैं ना, shawarma सवा किलो, सवा किलो आटा है तो ये मिर्ची आप ले रहे हैं, सॉस बहुत कम पड़ेगी, आप डबल कर लीजिएगा। सवा किलो आट मैदा ले रहे हैं तो आप। मैंने ये लिए हैं, कौन सी मिर्च है ये, ये कश्मीरी मिर्च होती है, तलार की मिर्च भी कहते हैं। मैंने एक घंटा पहले पानी में भिगोई है, इसके डंठल हटा दिए, पाँच मिर्चें लिए हैं। ये बड़ी बड़ी मिर्च होती है बहुत, इसमें स्पाइसी नहीं होती, आप स्पाइसी करिएगा। बच्चे मेरे मना कर रहे थे मम्मा स्पाइसी नहीं होना चाहिए, स्पाइसी नहीं होना चाहिए, तो मैंने स्पाइसी नहीं डाले।
तो स्पाइसी नहीं डाले मैंने
वो अदरक डाला है, सॉरी प्याज डाली एक छोटी सी और छः सात छः लहसुन की जो हैं, एक टेबल स्पून हमारे पास ज़ीरा है पिसा हुआ। हम बना रहे रेड सॉस, एक टेबल स्पून हम डाल रहे हैं सिरका।
गंदा हो जाएगा केक।
लीमू का जूस चाहिए, लेमन जूस हमें एक टेबल स्पून। तो आप स्पाइसी स्पाइसी खाइएगा, स्पाइसी बहुत मज़े के लगते हैं और उसमें स्पाइसी बनाएंगे ना, देखिए नमक डाला है मैंने एक टीस्पून, एक एक टीस्पून ब्लैक पेपर है, एक टीस्पून क्या डाला था ये ऑयल डाला है और थोड़ा सा पानी डालिएगा, बस देखिएगा पतला नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, सिर्फ इतना ही ठीक होना चाहिए, नहीं पीसता तो पानी डालिएगा, बस कोशिश करिएगा पीस जाइए तो इतना ठीक होना चाहिए। तो लौंग मिर्च ज़रूर डालिएगा पाँच छः, स्पाइसी आप थोड़ा सा हो जाएगा तो चटनी में भी काफ़ी बरकत हो जाएगी। आप है ना लौंग मिर्च डालेंगे तो कम में पूरा हो जाएगा। हमने एक पैन लिया है, उसमें छः पाँच टेबल स्पून ऑयल है और हम इसमें हमने जो चिकन में मसाले लगाए थे, टिक्का बोटी बना रहे थे हम, इसकी चिकन ऐसी ही बनती है, तो हमने लो फ्लेम में रख दिया है और पक रही है वो। और हमने पांच तरह की सब्जियां काटी हैं, शिमला मिर्च है, बंद गोभी है और टमा टमाटर नहीं डाले, सॉरी टमाटर नहीं है इसमें, चुकंदर है और है ना गाजर है और प्याज है। बस इनको बारीक एक साथ कटना चाहिए और एक चम्मच सिरका, एक चम्मच ब्लैक पेपर डाल के मिक्स करने के बाद रख दी है हमने। और हम बना रहे हैं इसके पेड़े दरमियाने साइज़ के, बहुत मोटे हम शवरमे की रोटी नहीं बनाएंगे। Shawarma हम की रोटी जो होती है, इसकी जो PitaBread होती है, बस नॉर्मल हम बनाएंगे। हम हमें बहुत मोटी पसंद नहीं है, इसी का जायका आ रहा होता है। फिर बस हम दो जगह बना रहे हैं, आपको स्पीड में दिखा रहे हैं, आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप समझ सकें। आप देखिए हम दो जगह बना रहे हैं, एक जगह हमारा चिकन लो फ्लेम में पक रहा है और हम shawarma बनाएंगे, ये PitaBread बना रहे हैं और हमारे आए हुए हैं मेहमान, उनकी फरमाइश पे बन रहे हैं ये। तो हमारी सॉस और बहुत कम हो गई थी, हम वो सॉरी हम लौंग मिर्च डाल लेते ना तो हमारी सॉस में बहुत बरकत हो जाती, थोड़ी में पूरी हो जाती। तो मेहमान कह रहे थे भाई है ना और स्पाइसी करे, स्पाइसी करे, तो स्पाइसी में ही उनकी पसंद से जैसे ही थोड़ी कम हो गई है मेरी जो ना, मेरे पास इतना नहीं बची थी रेड सॉस। मैं शिमला वो मैं शिमला मिर्च कह रही हूँ, ये लौंग मिर्च मैं पाँच छः डाल दी थी ना तो बहुत अच्छी हो जाती, मतलब बरकत हो जाए, कम कम लगती और स्पाइसी हो जाती। तो ये देखिए हमारा ये चिकन तैयार है, फिर भी हम इसको ढक के लो फ्लेम में पकने देंगे, कोई हर्ज नहीं है, जितना गला हुआ उतना अच्छा है। और हमारे दो तीनों जगह काम हो रहा है और हम जल्दी जल्दी बना रहे हैं शवर में, दो जगह बनाएंगे, बहुत ज़्यादा बनने हैं तो हम जल्दी जल्दी दो जगह ही बना लेते हैं, जब भी बनाना होता है हम अक्सर ऐसे ही करते हैं। ये बन जाएंगी, पहले हमारे मेहमान हैं, पहले हम मेहमानों को हम निपटाएंगे अपने। ये हम बना रहे हैं, बस जल्दी जल्दी हम बनाएंगे। देखिए फ्लेम बहुत तेज़ नहीं है, हमने नॉर्मल लो फ्लेम है, बस दरमियानी फ्लेम रखी। चूल्हा आज जो है बहुत दरमियानी है, बहुत तेज़ आंच में नहीं पकते ये। इसकी रोटी थोड़ी सी मोटी होती है, पीस के बीट, PitaBread थोड़ी मोटी होती है, तो इसलिए हम लो फ्लेम दरमियानी आंच में पकाएंगे, तेज़ आंच में नहीं पकाएंगे। जैसे रोटी पकाते हैं ना वैसे नहीं बनाएंगे हम। देखें ये हमारे बन चुके हैं, बाकी तो मेहमान को कर दिया हमने, निपटा दिया है। और ये हम अब घर के लिए बने हैं। ये बहुत सॉफ्ट, बहुत अच्छी PitaBread बनी थी। आप कह रहे होंगे हमारी सॉस कहाँ गई, <laughs> मेहमान थे तो ज़ाहिर है माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने भेजे थी रहमत, तो वो हो गए फ़ारिग, चले गए। अब हमने घर के लिए बनाए और हमारी सॉस कम हो गई थी तो हम डाल रहे हैं केचप जो हमने घर में बनाया था, उसकी रेसिपी आपको दे चुके हैं। ऐसे भी कर सकते हैं, जब कम पड़ जाए सॉस आप लौंगी मिर्च ज़रूर डालिएगा, उससे ये कम में हमारी ना काम चल जाएगा। स्पाइसी स्पाइसी में तो फिर सारी ही हो गई पूरी, हमें पता होता तो हम ज़्यादा बनाते हैं। स्पाइसी के लिए देखिए बन चुकी है ज़्यादा।